वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें Jansatta dot com, bell icon दबाकर पाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशंस।
मैंने ये डिमांड इसलिए किया क्योंकि प्रधानमंत्री ने देश को ये कहा था चीन की फ़ौज ना घुसी हुई है भारत की टेरिटरी में, ना कोई है वहाँ पर, ना कोई घुसा हुआ है। और ये जो प्रधानमंत्री ने देश को ये बात बताई थी ये झूठ साबित हुई, क्योंकि चीन आज भारत के एल ए सी के अंदर बैठा हुआ है, भारत के टेरिटरी में बैठा हुआ है, और इसीलिए चीन डेपसांग डेमचौक से नहीं हट रहा है, वहाँ उसकी पी एल ए की फ़ौज है। इसीलिए अरुणाचल प्रदेश में भारत की टेरिटरी में चीन कई परमानेंट स्ट्रक्चर्स के घर गांव बना चुका है। तीसरा, अमेरिका खुद कह रहा है, उनकी रिपोर्ट है कि चीन यहाँ पर ऐसा कर रहा है। तो हमारा बोलना ये है कि क्योंकि मोदी सरकार इस पर कुछ नहीं बोल रही है और ये इनकी डिलिबरेट खामोशी है, जिसको अंग्रेज़ी और और डिनायल है, तो हम ये इस बात का डिमांड करते हैं कि अब जब लोकसभा का विंटर सेशन होगा इसमें एक पूरी डिबेट होनी चाहिए चीन की फ़ौज जो भारत की टेरिटरी में बैठी हुई है। और दूसरी बात यह है कि ऑल पार्टी डेलीगेशन को सरकार उन मुकामात पर लेकर जाए जहां पर चीन की फ़ौज बैठी हुई है। हाँ, हम जाने तैयार हैं, मैं तो जाने तैयार हूँ, लेके जाइए हमको, हम देखना चाह रहे हैं ताकि हम अपनी सॉवरेनिटी को उसका वहाँ पे उसको बरकरार रख सके। और तीसरी बात यह, अगर सरकार पार्लियामेंट लोकसभा में उस डिबेट के लिए अगर ये कहती है कि नहीं ये नेशनल सिक्योरिटी का मसला है, डिबेट नहीं हो सकती है, तो लोकसभा के रूल दो सौ अड़तालीस के तहत एक सीक्रेट सिटिंग हो सकती है जिसको कोई मीडिया के लोग नहीं रहेंगे, कोई नहीं रहेंगे, आप वो डिबेट करवाइए। जब कश्मीर में ये सरकार एक ऑल पार्टी डेलीगेशन लेकर गई थी, जब लेट अरुण जेटली भी उस डेलीगेशन के हिस्सा थे, राजनाथ सिंह साहब होम मिनिस्टर लेकर गए, तो यहाँ पर भी लेकर जाइए ना। हमको छुपाना क्या है आपको? हम तो अपनी सॉवरेनिटी को एसर्ट करेंगे एज एन ऑल पार्टी जाकर वहाँ पर।
Nishad Party ke chief claims uh, Lord Ram was born into Nishad family, and uh, B J P always claims, and even Hindus say is son of uh, Dasharatha. What would you like to say, sir? You know, uh, if you are saying that they are deceiving Hindus and all these statements are coming up, what, what would you like to say?
नहीं नहीं, ये तो मोहन भागवत को बताना पड़ेगा जो डी एन ए एक्सपर्ट है, आर एस एस के मोहन भागवत को बताना पड़ेगा ये बात। ये बता दें आप पूरे देश को। वो तो वो हर बार डी एन ए डी एन ए की बात करते, तो हम तो कहेंगे कि श्री मोहन भागवत ही एक्सपर्ट हैं इस पर, वो बता सकेंगे। ये तो बीजेपी के जो बड़े बड़े नेता हैं वो बताएंगे, हम क्या बताएंगे? वो बताएंगे, जनाब मोहन भागवत साहब बताएंगे, ये उनको बताना पड़ेगा ये बात क्या है। वो ये तो वो वो तय करेंगे ना।